वे चलते हैं आपको राजस्थान विधान सभा में इस वक्त नेता प्रतिपक्ष गुलाप चन कटारिया क्या कुछ कह रहे हैं? तब आप एकनमी टीम लगा करके इनका पोस्ट माटम करें तब आपको इस समझ में आ जाया के बीमारी कहां से चली है? यह बीमारी इन व्योसाईयों के थ्रू चली है में और आप पेपर आउट करेंगे पेपर लगगा पांथ लाग दे दूगा आठ लाग दे दूगा मैं क्या दो करोड पांच करोर आठ करोड दे सकता हूं क्या है? ये सारे के सारे जो पैसे देने वाले बड़े दिग्गत लोग हैं जो कोई दस करोड में पेपर ले जाता है कोई तीन करोड में ले जाता है कोई दो करोड में ले जाता है फिर अपने कोचिंग संस्तान में रिजल्ट लाता है और उसके बाद बड़े बड़े पोस्टर बहा लगाता है मेरा हंडेट पर्षेंट सेलेक्षन ये है बिमारी की जड़ अगर मार करना चाहते हैं तो यहां करो तब तो जाकर के इसको कोई रोक सकोगे बाकी से केवल मन को संतुष्ट करने का काम करो तो ये राजस्टान के उस गरीब बच्चे के साथ न्याय नहीं होगा जो बड़ी मुश्खिल चे पढ़ता है अपने गर में बुड़े माब आपको भूखे मारक पढ़ता है और उसके बाद परिक्षा के लिए जाता है रोतवा गर लोटता है क्या दुख नहीं होता है अपने सारी सरकारी नोक्रियों को बेज दिया मैं बहुत कड़वासत बोलना हूँ आज जो पिछले आठ साल में नोक्री में लगे ना उन सब का भी पोष्ट मार्डम करा आपको लगेगा आदा फर्दी मामना निकलेगा कोई है दुख कोई सोचने वाला है इस पर कि आखिर उसके दर्द को कौन जानेगा हैना जिस प्रकार से हमने परिक्षा के माद्यम से इन पैसे वाले लोगों को उतार करके सारे के सारे उन गरीबों की आसाओं के उपर पानी फेर दिया रात और दिन पढ़ता है पूख का पैसा पढ़ता है गर बेच करके पढ़ता है खेच बेच करके पढ़ता है लेकिन जब उसका सेलेक्शन नहीं होता तो जेर खा के मरता है कोई स्पीडा को समझने के लिए तैयार नहीं है और हम इस कानून को ला करके दुनिया को बताना चाहरे है कि हमने इतना बड़ा कानून कर दिया इस कानून से कुछ भी नहीं होगा मैं आज आज आपको कह रहा हूँ यह जो आपने नए प्रावधान जोड़े हैं मैं सोचता हूँ कि मुझे कुछ बोलने की इच्छा नहीं मुझे बहुत दुख है इस बात का क्या होगा यह किस तरह की ग्यंग पाल नहीं है उन्हानी पिला दो है मैं उस दिन भी पूछा था कि मैंने का ही यह शिक्षा संकुल पर है जिन लोगों को ड्यूटी पर लगाया इसको लगाने वाला दोशी कौन है जिसके कारण से पेपर जो है ना काट करके निकाल लिया यह तो ठीक है भागिया हमारा अच्छा था कि सवाई मादोपुर की घटना खुट गी और एसो जी को उसमें हाथ में लग करके कुछ केस लग गया अगर वो केस नहीं लगता तो आज आपके सारी नोकरी पर इन सब बड़े बड़े दलालों के स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे होते और मेरा गरीब का बच्चा अपने घर लोटके जाता क्या दुरभा किया है और इस कारण से केवल इसके लिए खुश मत हो जाओ कि हमने कानून बहुत सक्त बना दिया इतले अपरादी रुख जाएगा नए सिस्टम को बदलना होगा इस परिक्षा का सिस्टम चेंज करना होगा मैं सोचना हूँ कि क्या हम इतने अकल बंद बैठे हैं क्या इस वह ब्यवरस्ता को चेंज नहीं कर सकते है क्या एक ही पेपर हारे राजस्तान में 20 लाख बच्चों को दिया जा है क्या इसका कोई ओल्टरनेट नहीं हो सकता इसका ओल्टरनेट सोचना चाहिए कि हम परिक्षा को टूड़े टुकड़े में कैसे कर सकते हैं जिले के अनुसार पेपर ने एक नहीं हम 25 पेपर बना सकते हैं कौन से सेंटर पर कौन सा पेपर जाएगा कुछ तेहर नहीं करेगा कौन सा जाएगा और हम जो इच्छा होगी वो सेंटर पर बेपर भेजेंगे और ये जितने भी प्राइवेट स्कौलेजों में आपने सेंटर बना रहे हैं उनको बंद करो इनको तुरंट बंद करिये एक ओर्डर से जितने भी सरकारी विद्जाल है और सरकारी नोकर ही एक्जामिनर बनेगा और एक्जामिशन करेगा तब तो आप इसको बचा पाओगे ताकि आप और मैं कितने भी कानूनें बदल कर दे आपका वो जांच करेगा आपका वो अधिखारी आएगा आपने का आप इसे शेशन जजच के नीचे इंडियुक्ती नहीं होगी इसके अलग से कोट होगा बहुत अच्छी बात है प्रोविजन जो आपने डाले हैं वो स्वागत करता हूँ पर इन प्रोविजन को लागू तो आप और मैं करूँगा कुन करेगा जब हमी ठीक नहीं हैं तो इन प्रोविजन क्या रोएंगे अंदर बेटे बेटे हैं जब तक हमारा दिल और दिमाग शीख नहीं होगा न इस बिमारी का इलाज नहीं होगा हमने शिक्षा के मंदिर को ब्रष्टाचार की भटी में जला कर खाक कर दिया दुर्बाग गे हमारा जहां से कोई आशा की किरन दिखते थी उस गरीब को कि चलो मैं अपनी मेहनत से आगे बढ़ जाओंगा लेकिन अब वो निराश्चा में आ गया है उसको लगा कि आप कोई रास्ता नहीं है और इस कारण से मैं सूचता हूँ कि आप जिस भावना से लाया मैं आपकी भावना की इज़त करता हूँ लेकिन केवल आपकी भावना इंद वैमानों को नहीं रोक सकेगी इसको रोकने के लिए हमको सिस्टम को बदल करके और तुरंद उस पर ध्यान करना चाहिए कानून 302 का बना हुआ है क्या मर्डर रुग गए आप भी जान रहे हैं रोज के रोज पोक्सो कोट में आजीवन कारावा सुरा क्या विविचार रुग गया है अपरादी को दंड मिल सकता है अपराद बंद नहीं हो सकता है अपराद बंद करने के लिए जो सिस्टम होते हैं उस सिस्टम में चलो एक मात इस देश में ब्रष्टाचार की भट्टी में देश जल रहा था केवल और केवल एक तरह से प्रत्यक व्यक्ति का खाता खुलवा कर देश के प्रदान मंती में सारा का सारा बेनिफिट उसका सीधा खाते में डाला बैमानों को चोट लगी नहीं लगी उस तरप अपना दिमाग पचाओ उस तरप अपना दिमाग लगाओ किस बिमारी का इलाज कहा है और कैसे हो इस बारे में चिंता करने की कोशिश करो मैं कई बार इदर सीकर और इदर घया तो मैं सोचता हूँ कोचिंग संस्थान की बिल्डिंग देगे ना तो टोपी किर जाए नीचे से, क्या चीज़े आ रहा है, भगवान ने क्या लक्ष्मी वहीं बरसा ही है, और जो बाखी संसा हैं, उसका कारण यह है, कि हमने अपनी दुकान को इतने कमजोर कर दी है, कि जहां बच्चे अच्छी तर से शिक्षा लेकर कि हम जैसे गरीब पढ़कर के यहां आगए, अब वो रास्ते नहीं है, और इस कारण से मेरी बहुत बिल्ड़ प्राठ्थना है, इस बिमारी का इलाज से यह बच्चे को कानून से नहीं होगा, कानून के लागा होगा, और उसमें आपका रहे धन्यवाद, थैंक्यू.